हेलो फ्रेंड्स आज हम बात कर रही है केलिस्टरोल की अक्सर जो है केलिस्टरोल बहुत जादा बढ़ जाता है और बहुत जादा नुभ्सान देता है तो इसमें आपको क्या करना है आपको पांच चीजे अपनी डाइट से पूरी तरह से अवाइट करनी है चाहे आप लेडीज हो या जेंड्स हो जी केलेस्ट्रोल तो किसी का भी बढ़ सकते हैं तो आपको पांच चीजे अपनी डाइट से पूरी तरह से अवाइट करती हैं इसमें सबसे तो जितना बैड केलेस्ट्रॉल होता है यह शराब से दोगुना बढ़ता है तो शराब को आप तुरंत बंद कीजिए अगला जो चीज है कि अपनी डाइट में से मीठा जितना हो सके आप मीठा जो हम चीजी से बनी हुई चीजे हैं उनको खाते हैं तो वह अक्सर हमें बहु बचा सकते हैं और जिनका केलेस्ट्रोल नहीं भी बड़ा है अगर वह यह सारी चीजें फॉलो करते हैं तो इस चीज का बहुत ज्यादा पायदा मिलता है अगला जो आता है हमारा कि आप स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग को पूरी तरह से वाइड कीजिए कि जो भी लोग ज्यादा smoking करते हैं उनका बैट cholesterol बहुत ज्यादा बढ़ता है तो वह good cholesterol को down करता है अगली जो चीजे हैं जितना आप deep fried food खाते हैं जितना खुब तल तल के food खाते हैं तो वह भी आपको जो है अपनी diet से बिल्कुल पूरी तरह से हटा देना है आपको जो है बिल्कुल तला खाना बिल्कुल नहीं खाना है तो कोशिश कीजिए कि आप यह सारी चीजे ना खाएं अगली जो चीज आती है जितना हो सके हाई जो फैट वाली चीजे हैं हाई फैट वाली चीजे जितना आप कम खाएंगे उतना ही आपका cholesterol जो है control रहेगा तो आपको जो छोड़ी छोड कि यह तेल बढ़िया है और इसमें खुब डीप फ्राइ करके खाएं तो वह सारे जैसे होते तेल भी बहुत ज्यादा नुकसान करते हैं तो जितना हो सके जो हम अगर अपनी डाइट को बैलेंस रखते हैं और अपनी डाइट के अच्छी डाइट पूलो करते हैं तो आपक वह भी पूछ सकते हैं और जो भी चैनल पर नहीं है जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन जरूर दबाएं ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत अन्या